Module 104 causes of separation anxiety disorder, psychological factors. तो जब हम बात करते हैं सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर की, तो हम ये भी देखना चाहते हैं कि वो कौन से ऐसे कॉजेज़ हैं जिसकी वजह से ये जो एंजाइटी डिसऑर्डर है ये बच्चे के अंदर डेवलप हो रहा है। जिस तरह हमने कहा था कि जो हिस्ट्री टेकिंग होती है उसके दौरान आपको बहुत से फैक्टर्स पता चल जाते हैं जो कि रूट कॉज होते हैं इस किस्म के डिसऑर्डर के। लेकिन लिटरेचर जो है वो भी हमें इन्फॉर्म करता है कि किस किस्म के प्रॉब्लम्स बच्चे लाइफ में फेस कर रहे हों तो उसकी वजह से उसे सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर हो सकता है। जिसके अंदर पहली चीज़ जो आती है, those are the life stressors. Life में बहुत से ऐसे स्ट्रेसर्स आ जाते हैं जिसकी वजह से बच्चा जो है वो सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर को एक्सपीरियंस कर सकता है। मिसाल के तौर पर आप ये देखो कि अगर एक बच्चा है और उसकी लाइफ के अंदर वो एक घर में था, उसको वो घर मूव करना पड़ा, ठीक है, उसके पेरेंट्स को वो घर मूव करना पड़ा, उसे अपना नेबरहुड छोड़ना पड़ा, तो उसकी वजह से बहुत से ऐसे साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स आ सकते हैं जिससे बच्चे को सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर डेवलप हो सकता है। ठीक है, अगर पेरेंट्स की डाइवोर्स हो गई है, ठीक है, अब बच्चा जो है वो फादर के साथ भी अटैच है, मदर के साथ भी अटैच है, बट वी ऑल नो कि डाइवोर्स की सिचुएशन एक ऐसी होती है कि जिसके अंदर बच्चा फिर दोनों पेरेंट्स में से किसी एक के साथ ही रह पाता है। तो इट माइट पॉसिबल कि वो जो लाइफ स्ट्रेसर आया है वो पेरेंट्स के लिए तो है ही है, बट वो बच्चे को भी किसी लेवल पे इफ़ेक्ट कर सकता है और उस इफ़ेक्ट करने की वजह से जो बच्चा है आ, वो आ, जो है सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर को जो है वो एक्सपीरियंस करना शुरू हो गया। अब कैसे? मिसाल के तौर पर कि जो उसका फादर है अगर वो उसके साथ नहीं आ, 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 रह रहा और वो अपनी मदर के साथ रह रहा है, तो इट मोर लाइकली कि वो उसको ये फियर डेवलप हो जाए कि कहीं उसकी माँ भी उसको छोड़ के ना चली जाए, तो उसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा जो है वो क्लिंगिंग बिहेवियर जो है वो बच्चा एक्सप्रेस कर सकता है। इसी तरह पेरेंट चाइल्ड अटैचमेंट, पेरेंट्स के साथ बच्चे की अटैचमेंट कैसी है, क्या वो अटैचमेंट सिक्योर अटैचमेंट है या वो इनसिक्योर अटैचमेंट है, पेरेंट्स का एटीट्यूड बच्चे की तरफ क्या है, क्या बहुत ओवर प्रोटेक्टिव है, क्या बहुत क्रिटिकल है, क्या उसे फ्रीडम इस चीज़ की नहीं है कि वो कोई भी काम खुद अपनी मर्ज़ी से कर सके, तो या उसके ऊपर हर वक्त चेक एंड बैलेंस रखा जाता है उसको, मतलब द थिंग इज़ कि ये जब इस किस्म की एक्टिविटीज़ घर में की जाती हैं तो उससे जो बच्चा है वो बहुत हद तक पेरेंट्स के ऊपर ऑटोमेटिकली डिपेंडेंट हो जाता है, या मदर हर वक्त उसे अपने साथ साथ रखती हैं, तो इस किस्म की जो डिपेंडेंसी है सर्टन टाइम वो बच्चे के अंदर सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर को डेवलप करने की वजह बन सकती है। तो this is something very important. Then cognitive appraisal.
This is the factor जो कि बच्चे के अंदर होल्ड हो रहा होता है, यानी इंटरनलाइज्ड फैक्टर है। अब इंटरनलाइज्ड फैक्टर क्या है कि बच्चे की जो थॉट प्रोसेसिंग है वो ऐसी है जो उसको कैटास्ट्रोफाइजिंग की तरफ लेके जाती है। फॉर एग्ज़ाम्पल बच्चा अपने ज़हन में ये सोचेगा कि अगर आ, मेरी मदर मुझे स्कूल छोड़ के जाएंगी तो रास्ते में उनका एक्सीडेंट ना हो जाए, या वो मुझे स्कूल छोड़ के जाएंगी तो मुझे वापसी पे कोई लेने नहीं आएगा, ठीक है, या मैं बाहर जाकर गुम ना जाऊं। तो इस किस्म की जो एंजाइटीज़ हैं वो बच्चे के अंदर जो है वो डेवलप हो रही होती हैं और ये उसका थॉट प्रोसेस है, ठीक है, ये बच्चे का अपना थॉट प्रोसेस है। अब ये जो थॉट प्रोसेसिंग है, यहाँ पर हम एक बात करते हैं बिहेवियरल मॉडलिंग की। सर्टन टाइम घर के अंदर जो पेरेंट्स हैं वो इस किस्म की एक्टिविटीज़ कर रहे होते हैं या इस किस्म की बातें आर्टिकुलेट कर रहे होते हैं जो कि बच्चे की मेमोरी के अंदर रजिस्टर हो रही होती हैं। मिसाल के तौर पर मदर को एप्रीहेंशन होती हो कि जी थोड़ा टाइम हो गया, लेट हो गए हैं, तो mother was starting to show the behaviour के एंक्शियस बिहेवियर वो शो कर रही हैं कि बच्चे घर नहीं आए, हस्बैंड घर नहीं आया, या जो कोई भी घर से बाहर गया वो घर नहीं आया, तो it might possible कि बच्चा ये जो बिहेवियर है उसने अपने पेरेंट्स से लर्न कर लिया हो थ्रू मॉडलिंग, और उसकी वजह से उसके कॉग्निटिव अप्रेजल्स या जो उनका बिहेवियर है वो इस तरह का मैनिफेस्ट हो रहा हो। तो ये बहुत से साइकोलॉजिकल फैक्टर्स इसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं जो कि बच्चे को सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर की तरफ लीड कर सकते हैं। फिर हम बात करते हैं सोशल फैक्टर्स की। उसमें एक फैक्टर के आमतौर पर डिस्कशन की जाती है, that is the socio economic disadvantage group. अब सोशो इकोनॉमिक डिसएडवांटेज ग्रुप का क्या मतलब है, क्योंकि जो क्लिनिकल पॉपुलेशन देखी गई है वो आमतौर पर मिडल क्लास और जो अपर क्लास के बच्चे हैं वो रिपोर्टेड प्रॉब्लम के साथ आते हैं। लेकिन ये भी देखा गया है कि एक ह्यूज नंबर है बच्चों का जो कि लोअर क्लास से बिलोंग करते हैं, सोशो इकोनॉमिक क्लास जो होती है उससे बिलोंग करते हैं, and they also manifest the separation anxiety disorder. और उन बच्चों के अंदर ये रेशो ज़्यादा है। उसकी रीज़न ये बताई जाती है कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपका फादर है या मदर है जो सुबह जाते हैं और शाम को आते हैं और आपका जो इंटरेक्शन है वो उनके साथ बहुत लिमिटेड है, तो सम टाइम ये जो चीज़ें हैं कि बच्चे के अंदर एंजाइटी डिसऑर्डर को डेवलप कर देती हैं, ठीक है, कि उसे सेपरेशन एंजाइटी का जो फियर है वो डेवलप उसके अंदर होना शुरू हो जाता है। इसी तरह अगर आप ये देखो कि ऐसे लोगों को एरियाज़ बहुत जल्दी जल्दी मूव करने पड़ते हैं, तो जब वो अगर they are trying to get themselves settled at a one point और फौरी तौर पर उनको दूसरी जगह पे मूव करना पड़ जाए, तो वो जो एक सेपरेशन है from the area, from the friends, from other things, तो वो सर्टन टाइम जो है वो उनके लिए बहुत ज़्यादा जो है वो प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, ठीक है। इसी तरह मटीरियलिस्टिक डेप्रिवेशंस होती हैं, बहुत से उनको आ, ऐसी चीज़ें नहीं मिलती विच दे रियली वांट, उसकी वजह से भी they just want to be try और seek the emotional nurturance from the father figure or the mother figure. तो ये बहुत सी ऐसे कॉजेज़ होते हैं जो मिल के किसी भी बच्चे के अंदर सेपरेशन एंजाइटी डिसऑर्डर को डेवलप कर सकते हैं। Thank you.